नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel veterinary study में। और दोस्तों, आज की जो न्यूज़ है वो है ahdp वालों के लिए, animal husbandry diploma programme veterinary diploma वालों के लिए है। और जो न्यूज़ है वो इस प्रकार है कि हाल ही में जो उनके AHDP 1st year वालों का जो रिजल्ट घोषित हुआ था, जारी हुआ था, उसमें कई सारे स्टूडेंट जो ऐसे थे उनके सब्जेक्ट में बैक लगे थे, अर्थात वो सप्लीमेंट्री आए थे। तो उनका जो नोटिफिकेशन भी था जो साथ में जारी हुआ था, अब उसका जो है टाइम टेबल जारी हो गया है। Programme of theory and practical supplementary examination 2020 first year AHDP 2021 जो अभी एग्ज़ाम होने वाला है उसका टाइम टेबल जारी हो गया है, जो मैं दोस्तों आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। और इसके अलावा जो इसका जो पीडीएफ है, जो इसका नोटिफिकेशन है, वो अपने जो Telegram Group है veterinary study का, वहाँ पर अपलोड कर दिया गया है। और दोस्तों आप भी हमारे Telegram Group से ज़रूर ज्वाइन हो जाए, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है यूट्यूब के, और कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है। आप Telegram Group को ज़रूर ज्वाइन करें और हमारे चैनल YouTube चैनल जो veterinary study का है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवे, और जो बेल आइकन जो घंटा है उसको ज़रूर प्रेस कर ऑल वाला बटन क्लिक कर देवे, ताकि veterinary से जुड़ी छोटी से लेकर बड़ी जो भी न्यूज़ हो वो सबसे पहले आपको मिल सके और उसका जो घंटा है आपके मोबाइल के सबसे पहले बज जाए। दोस्तों शुरू कर देते हैं वीडियो को, और जो इसका टाइम टेबल है वो देख लेते हैं कि थ्योरी एंड प्रैक्टिकल जो एग्ज़ाम है वो कैसे होंगे, कब होंगे, टाइम क्या रहेगा, डेट क्या है, ऑनलाइन मोड से होगा या फिर ऑफलाइन मोड से होगा, जो संपूर्ण जानकारी है लगभग मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। और दोस्तों एक और बात कि आप हमारी veterinary study जो Telegram Group है और जो YouTube चैनल है, इन दोनों को ज़रूर ज्वाइन कर लेवे, क्योंकि यहाँ पर जो है आपके छोटी से लेकर बड़ी जो न्यूज़ होती है, एजुकेशन होती है, वो अपलोड की जाती है टाइम टू टाइम। दोस्तों अब देखते हैं ये लेटर जो जारी हुआ है उसके बारे में। Rajuvas Bikaner supplementary exam 2020 first year AHDP 772 इसका लेटर नंबर है और डेट है 8 जुलाई 2021 को ये जारी हुआ है। Programme of theory and practical supplementary exam 2020 first year AHDP। ठीक है दोस्तों, अब सबसे पहले थ्योरी का देख लेते हैं टाइम टेबल कि थ्योरी का टाइम टेबल क्या है। और दोस्तों इसके अलावा जो इसके गाइडलाइन भी है, दिशा निर्देश है जिसका पालन आपको करना है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता, बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर विजिट करना और अधिक से अधिक अपने साथियों को शेयर जरूर करना जो सप्लीमेंट्री आई है अलग-अलग सब्जेक्ट में। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले कि जो एग्ज़ाम होगा वो आपके ऑनलाइन मोड से होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जो पहले हुआ था उसी प्रकार से।
थ्योरी एग्ज़ाम टाइम रहेगा आपका ग्यारह बजे के सुबह ग्यारह बजे से लेकर ग्यारह पैंतालीस तक, यानी कि आपको पैंतालीस मिनट का टाइम मिलेगा सुबह के समय में। आप डेट देखते हैं कि 19 जुलाई 2021 मंडे को जो है आपके veterinary एनाटॉमी थ्योरी का supplementary Exam होगा ऑनलाइन माध्यम से। 20 तारीख को 20 जुलाई ट्यूसडे को veterinary फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री का होगा और 21 तारीख की आपके छुट्टी रहेगी और 22 जुलाई को आपके थर्सडे एनिमल मैनेजमेंट एलपीएम का एग्ज़ाम होगा। फिर आपके 23 तारीख को फ्राइडे को एनिमल हस्बेंड्री एक्सटेंशन का एग्ज़ाम होगा। फिर 24 जुलाई सैटरडे को आपके जो है एनिमल ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स का एग्ज़ाम होगा। तो ये है अपना थ्योरी का टाइम टेबल जो आपके 11 बजे से लेकर 11:45 सुबह के टाइम में होगा और ये पांचों सब्जेक्ट है और 21 तारीख को आपके छुट्टी रहेगी। अब देखते हैं प्रैक्टिकल एग्ज़ाम। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब होगा? इसका टाइम रहेगा आपके दोपहर दो बजे से लेकर चार बजे तक। दोपहर दो बजे से लेकर चार बजे तक इसका टाइम रहेगा दो घंटे का। और प्रैक्टिकल का टाइम देखते हैं तो इसमें दोस्तों प्रैक्टिकल में प्रैक्टिकल जो सब्जेक्ट है एनाटॉमी की, उसमें कोई भी सप्लीमेंट्री नहीं आया है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में, तो एनाटॉमी का इसमें टाइम नहीं दे रखा है सब्जेक्ट का। और 20 तारीख 20 जुलाई को ट्यूसडे को जो है आपके veterinary फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री का होगा। तेईस जुलाई थर्सडे सॉरी बाईस जुलाई थर्सडे को एनिमल मैनेजमेंट का होगा। फिर तेईस तारीख को एनिमल हस्बेंड्री एक्सटेंशन का होगा और चौबीस तारीख को सैटरडे को आपके एनिमल ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स का होगा। प्रैक्टिकल एग्जाम एनाटॉमी का नहीं है, किसी के सप्लीमेंट्री नहीं आया तो उसका वो नहीं दे रखा है। और दोस्तों इसके अलावा जो इसकी जो गाइडलाइंस है वो मैं आपको और बता देता हूँ कि क्या गाइडलाइन रहेगी और इससे संबंधित जो भी शिकायत रहेगी आप चौबीस घंटे के अंदर बता सकते हैं पेपर की जो भी रहती है। और जो इसका जो रिजल्ट होगा वो आपके दो महीने के अंदर अंदर जारी कर दिया जाएगा वापस। और सभी स्टूडेंट्स को इसमें प्रेजेंट रहना ज़रूरी है। अब इसकी जो ऑनलाइन पूरक परीक्षा के जो दिशा निर्देश है, जो गाइडलाइंस है, जो इसका पालन आपको करना है, वो मैं आपको और बता देता हूँ साथ में कि आपको किस किस चीज़ का ध्यान रखना है और क्या गाइडलाइन की पालना करनी है। तो ऑनलाइन पूरक परीक्षा के दिशा निर्देश फर्स्ट है सैद्धांतिक यानी कि थ्योरी परीक्षाओं में छात्र प्रश्न पत्र में केवल विश्वविद्यालय द्वारा जारी अनुक्रमांक रोल नंबर ही दर्ज करें। यानी कि जो आपको प्रश्न पत्र या फिर आंसर शीट जो भी दिया जाता है उस पर केवल आपको जो यूनिवर्सिटी द्वारा जो रोल नंबर दिए जाते हैं वही अंकित करना है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं लिखना है। अनुक्रमांक के अलावा कुछ भी अंकित करने पर संबंधित छात्र को संबंधित परीक्षा में अनुपस्थित माना जाएगा। अगर आप रोल नंबर के अलावा अगर कुछ भी उस पर लिखते हैं तो उस पर उससे संबंधित आपको अनुपस्थित यानी कि आपको एब्सेंट माना जाएगा। सेकंड है कि प्रायोगिक परीक्षाएं ऑनलाइन माध्यम से संबंधित संस्थान द्वारा अपने स्तर पर आयोजित करवाई जाएगी। जो थ्योरी का एग्ज़ाम है वो भी ऑनलाइन होगा, वो यूनिवर्सिटी लेवल पर होगा, लेकिन जो प्रायोगिक की जो परीक्षा है वो ऑनलाइन माध्यम से ही होगी और जो भी संबंधित संस्थान है, आपका जो कॉलेज है, उस स्तर पर ये करवाई जाएगी प्रायोगिक परीक्षाएं प्रैक्टिकल की। तीसरा पॉइंट है कि प्रायोगिक परीक्षाओं के अंक निर्धारित प्रपत्र में अनुक्रमांकों के अनुसार दर्ज कर परीक्षा नियंत्रक राज्यवास बीकानेर को ईमेल के द्वारा तथा हार्ड कॉपी स्पीड पोस्ट कर द्वारा उसी दिन भिजवानी है। तो ये कॉलेज वालों का काम रहेगा कि जो प्रायोगिक परीक्षाओं के जो नंबर है वो पेपर पर लिखकर ईमेल या फिर पोस्ट माध्यम से उनको भिजवानी है। फोर पॉइंट है कि सैद्धांतिक परीक्षाएं online W W dot test moz dot com. वापिस सुनना दोस्तों कि जो थ्योरी एग्ज़ाम का जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन माध्यम से होगा और किस पर होगा कि W W dot T E S T M O Z dot com यानी कि टेस्ट मोज डॉट कॉम के माध्यम से होगी। ठीक है दोस्तों, इस वेबसाइट पर जो है आपके एग्ज़ाम होंगे जिसमें 20 प्रश्न सही गलत के व 20 प्रश्न जो है बहुवैकल्पिक होंगे। इस प्रकार से आपके टोटल 40 क्वेश्चन हो जाएंगे। और हालांकि परीक्षाएं प्रारंभ से पूर्व विश्वविद्यालय को अधिकार है कि वह प्रश्न प्रश्नों की संख्या तथा प्रकार में बदलाव कर सकता है, यानी कि जो विश्वविद्यालय है, यूनिवर्सिटी है, उनको परीक्षा से पहले पूर्ण अधिकार है कि वो प्रश्नों की संख्या में बदलाव भी कर सकता है और किस टाइप के होंगे वो भी चेंज कर सकता है। पांचवा पॉइंट है कि सैद्धांतिक प्रश्न पत्र को हल करने का समय 45 मिनट होगा तथा उसका ऑनलाइन परीक्षा का लिंक जो है आपको 11 बजे निर्धारित दिनांक को सक्रिय कर दिया जाएगा, यानी कि आपका परीक्षा का समय थ्योरी का 45 मिनट का रहेगा और 11 बजे जो है आपको लिंक सेंड कर दी जाएगी और वो 11 बजे जो है ओपन हो जाएगी, एक्टिव हो जाएंगे जिस दिनांक को ये एग्ज़ाम होगा आपका। सिक्स पॉइंट है कि प्रश्न पत्र का लिंक संबंधित संस्थान के अध्यक्षता प्राचार्य इंचार्ज को उनके संस्थान के ईमेल पते पर परीक्षा नियंत्रक द्वारा भेजा जाएगा, जिसको संस्थान द्वारा अपने संस्थान के छात्रों को समय पर मुहैया करवाया जाएगा। यानी कि यूनिवर्सिटी जो है अपने कॉलेज में जो परीक्षा नियंत्रक है उनके द्वारा ईमेल के माध्यम से भेज दी जाएगी परीक्षा पत्र का लिंक जो है, और वो जो है आपको कॉलेज वाले आपको सेंड कर देंगे। उस माध्यम से आप एग्ज़ाम में शामिल हो जाओगे। परीक्षा प्रारंभ से पूर्व छात्र अपने पेपर का स्क्रीनशॉट लेकर जिसमें अनुक्रमांक दर्शित हो संबंधित संस्थान को भेजेगा, जिससे छात्र की उपस्थिति परीक्षा में दर्ज मानी जाएगी। क्या करना है कि आपको परीक्षा प्रारंभ होने से पहले जो अपना पेपर है उसका स्क्रीनशॉट लेना है, जिस पर आपका रोल नंबर अंकित होना चाहिए और जो संबंधित संस्थान है अपना कॉलेज है उनको सेंड करना है, जिससे कि आपकी उपस्थिति जो है मानी जाएगी। लास्ट पॉइंट है कि अपना की संस्थान प्रदान की जिम्मेदारी होगी कि छात्र प्रश्न पत्र पर हल करे तथा छात्रों की उपस्थिति को स्क्रीनशॉट द्वारा सत्यापित कर परीक्षा नियंत्रक को भिजवाए। छात्रों को देरी से लिंक की उपलब्धता के लिए विश्वविद्यालय कतई जिम्मेदार नहीं होगा, यह जिम्मेदारी संस्था प्रदान की होगी। ये कॉलेज वालों के लिए आखिरी पॉइंट है कि अगर वो आपको समय पर लिंक नहीं भेजता है या फिर किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम होता है तो ये संस्था प्रदान की जिम्मेदारी रहेगी। तो इस प्रकार के से दोस्तों ये है आपके दिशा निर्देश कि आपको एग्ज़ाम में इस तरह के, के नियमों का पालन करना है और इनका ध्यान रखना है। और जो एग्ज़ाम का जो टाइम टेबल है वो मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा आप हमारे Telegram Group से भी इसको ले सकते हैं, पीडीएफ जो नोटिफिकेशन है वहाँ पर अपलोड कर रखा है। तो दोस्तों आशा करूँगा कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.